कैदी पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर भाग निकला है। तो कैदी आयुष को पुलिस ग्वालियर से गिरफ्तार करके लाई थी, जिसे चार दिन पहले ही अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। पुलिस के मुताबिक कैदी का कैदी को शौच के लिए बाथरूम ले जाया गया था, लेकिन अंदर जाने के बाद उसने दरवाजा बंद कर लिया और फिर खिड़की तोड़कर फरार हो गया। फिलहाल फरार कैदी को पकड़ने के लिए सेक्टर 10 थाना पुलिस के साथ अपराध शाखा की टीम को भी लगाया गया है। तो गुरुग्राम से हमारे संवाददाता सूरज दोन हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं, ज्यादा जानकारी के लिए उनका रुख करते हैं। सूरज, कैदी फरार हो गया है, बड़ी लापरवाही सामने आई है।
देखिए साक्षी, बिल्कुल मैं बताना चाहूंगा ये पहला मामला नहीं है जहां पर जो खाकी पर सवाल ना उठे और कैदी फरार ना हुए हों, क्योंकि ये जो भोंडसी जेल है ऐतिहासिक जेल मानी जाती है, जहां पर कैदी में एक सीने में दर्द हुआ था, वो सेक्टर 10 के हॉस्पिटल में यहां पर एडमिट किया गया था।
जी
15 तारीख को यहां पर एडमिट किया गया था, लेकिन जिस तरह से कैदी विंडो तोड़कर वहां से फरार हुआ है, इससे ये लगता है कि पुलिस की बिल्कुल लापरवाही सामने आई है कि कैदी यहाँ से फरार हुआ है। क्योंकि यहाँ पर जो नागरिक हॉस्पिटल है, सिविल हॉस्पिटल सेक्टर 10 में है, यहाँ पर कैदी के सीने में दर्द था, जहाँ पर पंद्रह तारीख को एडमिट हुआ था। उसके बाद जिस तरह रात को शाम को ही वह चकमा देकर फरार हुआ, क्योंकि खाकी के साथ साथ जो खिलवाड़ जो मान सकते हैं कि मीठी मीठी बातें कर जिस कैदी ने चकमा देकर फरार हुआ है, ये पहला मामला नहीं है जहां पर खाकी पर सवाल ना उठे हों। लगातार खाकी जब भी सवाल उठे हैं, जब भी कोई कैदी को लेकर कहीं भी पुलिस जाती है, चाहे पैरोल पैरोल पे कहीं उसके तारीख पे लेकर जाती हो, चाहे कहीं लेकर जाती हो, लेकिन कैदी चकमा देकर फरार होते रहे हैं और खाकी देखती रही है। इसे ये लगता है कहीं ना कहीं खाकी की जो लापरवाही बिल्कुल सामने आई है। और जिस तरह कैदी जो फरार हुआ है वो गुजरात का रहने वाला है, आयुष नाम उसका आपको बताना चाहूंगा। और उसको पहले भी लेकिन उसको गिरफ्तार किया गया था, लेकिन काफी लंबे समय से वो भोंडसी जेल में था, लेकिन अभी तक कोई उसकी पूरी डिटेल सामने नहीं आई है, क्योंकि पुलिस मीडिया को कुछ भी सामने के लिए मना कर रही है। इतना जरूर पता लग पाया है कि गुजरात का है यह जो कैदी है आयुष है, और यहाँ भोंडसी जेल में वह यहाँ कैद था। जी
जी बिल्कुल सूरज, क्या कोई जानकारी अन्य आपके हाथ लग पाई है कि किन मामलों में ये कैदी जो था इसे बंद किया गया था, किन धाराओं के तहत इसे जेल में डाला गया था?
देखिए, इतना जरूर बताना चाहूंगा, जो संगीन धारा इसके जो मामले दर्ज हुए हैं डकैत के और जो जिस तरह चोरी जारी के इसके जो चोरी के इसके मामले दर्ज हुए हैं। हालांकि इतना जरूर है कि अभी कुछ भी कुछ भी और कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि पुलिस ने कुछ भी इसका जो लेखा जोखा हमें कुछ बताया नहीं है।
जी
फिलहाल जो पुलिस है वो चौकीनी पुलिस हो चुकी है, उसकी छापेमारी करी जा रही है कि कैदी को कैसे वापस लिया जाए, क्योंकि जिस तरह कैदी यहाँ पर जो चकमा देकर भागे हैं, इस पर खाकी पर सवाल उठते नजर आ रहे हैं और पुलिस भी मीडिया से बचती नजर आ रही है। जो पूरी जो इसकी जो जितने भी वारदात की है, क्या क्या उनके धारा लगाई गई है, अभी कुछ सामने नहीं आया। फिलहाल इतना जरूर है कि पुलिस लगी हुई है और पूरी डिटेल उसके जो
सूरज, लेकिन एक बड़ा सवाल है लापरवाही का खड़ा होता है अगर जेल की बात करें, जिस तरह ये पहला मामला नहीं, आप पहले भी बता चुके हैं कि जिस तरह से पेरोल से कैदी फरार हुए या अस्पताल से कैदी फरार हुए, जेल की भी हम बात करें तो पिछले दिनों Living India News में भी प्रमुखता से खबर दिखाई थी, जहां जेल में उन्हें नशीला सामान, नशीली सामग्री, फोन, हथियार सब कुछ बरामद हो जाता है। ये कैसे हो जाता है इतना सब कुछ, इतनी बड़ी लापरवाही जहां पुलिस वालों के अधिकारियों के नाक के नीचे से ये तमाम घटनाएं हो जाती हैं, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था पर अब भी सवालिया निशान खड़े हैं, चाक चौबंद नहीं हो पाई है सुरक्षा कैदियों की।
देखिए, बिल्कुल बताना चाहूँ साक्षी, ये पहला मामला नहीं है जहां पर भोंडसी जेल में जिस तरह से जो चौकन्नी बात सामने ना आई हो, लगातार भोंडसी जेल में मोबाइल, सिम कार्ड और जो तरल पदार्थ, नशीले पदार्थ लगातार मिलते रहे हैं और बिल्कुल यहां पर खाकी पर सवाल उठते रहे हैं, क्योंकि जेल के अंदर जो मेन द्वार होता है वहां पे जो भी सामान कैदियों के लिए जाता है बिना चेकिंग के कोई अंदर नहीं जाता। इसे लगता है पुलिस की मिली भगत से ये कुछ जितना भी सामान है अंदर जा रहा है और जो लगातार सवाल होते रहे, जितने भी सुप्रिटेंडेंट यहाँ पर चेकिंग होती है लगातार यहाँ पर कैदियों के पास मोबाइल, सिम कार्ड और तरल नशीली पदार्थ यहाँ सामने आते रहे हैं और इसके सवाल उठते रहे हैं।
जी
लेकिन भोंडसी जेल में एक बात बताना चाहूंगा, एक ऐतिहासिक जेल भोंडसी जेल मानी जाती है, यहाँ पर हजारों कैदी हैं, लेकिन जो कैदी जो सवाल उठता है तो यही लगता है कि खाकी पर जो सवाल है वो बिल्कुल जो सवाल उठ रहे हैं, लेकिन खाकी कुछ ही बोलने के तैयार नहीं है, क्योंकि भोंडसी जेल का मामला हो चाहे कैदी को बाहर ले जाना मामला हो, लगातार लापरवाही सामने आती रही है।
जी सूरज,
जी।
चलिए सूरज, बहुत धन्यवाद आपका।